आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ बहुत ही खूबसूरत स्पाइडर प्लांट की। बहुत सुंदर लगता है और सभी को अपने Garden में ये ऐड ज़रूर करना चाहिए। पूरा वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। स्क्रीन पर आप जो पौधा देख रहे हैं उसका नाम है स्पाइडर प्लांट। उसे क्लोरोफाइटम भी कहा जाता है। एक बढ़िया पौधा है, बहुत ही कम केयर में चलने वाला पौधा है, सेमी शेड एरिया में भी बहुत अच्छा चलता है। तो आज का फुल वीडियो इसी पर है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये प्लांट आपको नर्सरी से कितने रुपए में मिल जाएगा। तो ये प्लांट आपको नर्सरी से 30 से लेकर 50 रुपए तक बहुत ही आराम से मिल जाएगा। सभी नर्सरियों पे अवेलेबल है। अगर आप ये प्लांट परचेस नहीं करना चाहते हैं तो बेबी पप से भी बहुत इजीली इसको लगाया जा सकता है, मल्टीप्लाई किया जा सकता है। मल्टीप्लाई करने के इसके कई तरीके हैं जो मैं पहले ही प्रीवियस वीडियो में डाल चुकी हूँ। आज हम बात करेंगे कि इसको बेबी पप से कैसे मल्टीप्लाई करना है। बहुत ही आसान मेथड है और 100% सक्सीड होने वाला है। इसके लिए आपको कोई भी एक प्लांटर ले लेना है खाली, उसे अपने स्पाइडर प्लांट के पास लेकर आना है और जहाँ से बेबी पप्स निकलते हैं उन बेबी पप्स को ही हम उसमें बिना काटे लगाएंगे। यानी जो हेल्दी बेबी पप्स हैं जो बड़े हो जाते हैं थोड़े से, उनको हम लेंगे और बिना प्लांट से कट किए उसको उस मिट्टी में थोड़ा सा हल्का सा गड़ा देंगे। आप इसको गड़ाने के बाद बहुत ही हल्के हाथ से उसको दबाएंगे और जो उसका स्टेम होता है जिससे वो जुड़ा होता है मेन प्लांट से, उस पर हम कुछ पत्थर या कुछ भी मिट्टी का टुकड़ा रख देंगे ताकि वो हिले नहीं। रूटिंग आसानी से हो जाती है। सिर्फ 10 दिन के अंदर ही आपका एक नया प्लांट तैयार हो जाता है। एक साथ आप कई सारे बेबी पप्स लगा सकते हैं। इसके दो फायदे होते हैं। एक तो ये जो न्यू प्लांट्स है ये अपने मदर प्लांट से पहले ही एनर्जी ले रहा है तो मरेगा तो बिल्कुल भी नहीं है। साथ ही जब तक इसकी रूट नीचे तक जाएंगी और आपको मिलेगा एक हेल्दी प्लांट। तो ये मेथड आप ज़रूर अपनाइएगा, ये बहुत ही अच्छा है और इसका सक्सेस रेट 100% है। एक भी प्लांट आपका ख़राब नहीं होगा। Within ten to fifteen days आप जो ये स्टेम्स निकली होती है जिससे वो मदर प्लांट से जुड़ा होगा उसको सेपरेट कर लेंगे कट करके, और प्लांट आप देखेंगे कि आपका तैयार हो गया है। रूटिंग स्टार्ट हो जाती है, प्लांट भी नया तैयार हो जाता है और पैसा भी खर्च नहीं होता है। तो ये मेथड आप ज़रूर ट्राई करना। इसे लगाने के लगभग 15 दिनों तक आप सेमी शेड में ही रखना है इसको, क्योंकि इसको डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल पसंद नहीं है तो ये बर्न हो सकता है, तो इसको सेमी शेड में रखेंगे। और वैसे भी इसको धूप ज़्यादा पसंद नहीं आती है तो सेमी शेड में ही आपका प्लांट बहुत अच्छे से चल जाएगा। अ, सुबह की धूप लगती है तो कोई दिक्कत नहीं है। मेरे, मेरा दूसरा प्लांट आप देख सकते हैं, हिला के दिखा रही हूँ, रूटिंग इसकी पकड़ चुकी है, मैंने स्टेम कट कर दिया है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इस तरीके से आप अपने स्पाइडर प्लांट को ज़रूर मल्टीप्लाई कीजिएगा।
अगर आपके पास नहीं है Spider Plant तो आप किसी और से भी अपने किसी नेबर से, अपने फ्रेंड से ले सकते हैं, क्योंकि इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं होती है तो कोई भी आपको ईजिली दे देगा। मैंने तो अपने एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट बना लिए हैं और मैं आशा करती हूँ कि आप लोग भी इसी तरह से नए नए प्लांट्स बनाते रहेंगे और बाहर से कम परचेज़ करेंगे। तो मेरा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर पहुंच सके। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सनसेट का टाइम है, बादलों से आसमान घिरा हुआ है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। I hope आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर मेरे इसी तरह की खूबसूरत Garden की वीडियोस देखनी है तो Instagram पर भी आप मुझे ज़रूर फॉलो कर लीजिए, उसकी आईडी भी मैं मेंशन कर रही हूँ। और किसी specific जानकारी के लिए आप किसी पौधे की जानकारी चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर भी कोई वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगी।